Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello everyone, जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। बिल्कुल, तो फटाफट से लिंक को शेयर कर दीजिए, फटाफट से लिंक को शेयर कर दीजिए, अधिक से अधिक लोगों को फाइनली शेयर कर दीजिए, जिससे अधिक से अधिक लोग कनेक्ट हो सकें और फाइनली इस सेशन का लाभ उठा सकें। बिल्कुल, आई I hope आप सभी की मॉर्निंग हो चुकी होगी, और अगर मॉर्निंग नहीं हुई है तो भाई फटाफट से अपनी मॉर्निंग कर कर लीजिए, उठ जाइए और फाइनली सेशन के साथ कनेक्ट हो जाइए, ठीक है। और जो लोग कनेक्ट हो चुके हैं तो उनका बिल्कुल उनका ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनकी कि फाइनली वो अपने फ्रेंड्स को, है ना, और अपने फ्रेंड्स को लिंक शेयर करें और फाइनली उनसे भी बोलें कि सेशन में ऐड हो, फैक्ट्स को, पॉइंट्स को कनेक्ट करें और फाइनली क्वेश्चंस के आंसर्स भी देते जाएं। और देखें आज के दिन कौन सी न्यूज हैं जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो रही हैं, क्या एमसीक्यूज हैं, क्या फैक्ट्स हैं, सारी की सारी चीजों को हम डिस्कस करेंगे। तो डियर बिल्कुल चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं 15 जून ऑफ 15 जून का करंट अफेयर लेकर मैं तैयार हूं, क्या आप भी तैयार हैं? तो चलिए शुरू करते हैं, बढ़ते हैं अपने इंस्पिरेशनल कोट की तरफ, देखते हैं आज का इंस्पिरेशनल कोट क्या कहने वाला है। तो डियर बिल्कुल जिंदगी आगे बढ़ने का नाम है, रुकने का नहीं। तो बिल्कुल इसी तरह से जैसे हम आगे बढ़ते रहते हैं, आगे बढ़ते जाते हैं, चीजें सीखते जाते हैं, एक्सपीरियंस होते जाते हैं, है ना। किसी ने सच ही कहा है, किसी ने सच ही कहा है, किसी काम को करने से कभी पीछे मत हटना, कुछ काम करने से अगर कुछ ना भी मिला तो तजुर्बा मिलेगा और वो बहुत ही कीमती होता है। हर चीज का तजुर्बा मत करना, लेकिन किसी भी चीज की, हर चीज का तजुर्बा करना लेकिन किसी भी चीज की आदत मत डालना, ठीक है ना डियर। बिल्कुल हर चीज का तजुर्बा करना लेकिन किसी भी चीज की आदत मत डालना, ठीक है डियर। बिल्कुल, तो चलिए इसी पॉजिटिव वाइब्स के साथ जिंदगी आगे बढ़ने का नाम है, रुकने का नहीं। तो बिल्कुल चलिए हम शुरू करते हैं आज के सेशन को। डियर जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस सेशन में PIB, All India Radio, Indian Express, Hindustan Times, Business Standard and other sources से सेलेक्टेड न्यूज कलेक्ट करके कंपाइल की जाती है जो आपके एग्जाम के लिए रिलेवेंट हो, चाहे द हिंदू हो, पीआईबी हो, ऑल इंडिया रेडियो हो, इंडियन एक्सप्रेस हो, बिजनेस स्टैंडर्ड हो, हिंदुस्तान टाइम्स हो, ठीक है। ओवरऑल सेलेक्टेड न्यूज को कलेक्ट करके कंपाइल किया जाता है जो आपके एग्जाम के लिए क्या हो, रिलेवेंट हो। जैसा कि आप सेशन में देखते भी हैं न्यूज को, फैक्ट्स को एंड पॉइंट्स को। जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस सेशन में हम पहले current news का डिस्कशन करते हैं, अप्रॉक्स 10 न्यूज का एक टारगेट लेकर चलते हैं, है ना, एक ऑन एन एवरेज लेकर चलते हैं कि 10 न्यूज डिस्कस करेंगे। कभी 10 से 11 या 12 भी हो जाती हैं, कभी 10 से 9 भी हो जाती हैं, ठीक है डियर। तो पहले current news का डिस्कशन होता है, then इसके बाद में हम लोग किसका डिस्कशन करते हैं, एमसीक्यू डिस्कस करते हैं, और एमसीक्यू के बाद में हम लोग लास्ट डे का क्विज विनर जो होता है उन्हें अनाउंस करते हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड और वॉलंटियर्स को, ठीक है, उन्हें अनाउंस करते हैं। और then इसके बाद में हम लोग क्विज के क्वेश्चन को भी देखते हैं जिसका आंसर आप लोग बिल्कुल फटाफट से करते हैं।
ठीक है ना डियर, उनको नेक्स्ट डे अनाउंस किया जाता है। तो ये पूरा एक कंपाइल्ड सेशन रहता है जो I hope आपके लिए फ्रूटफुल रहता है। अगर आपको किया गया प्रयास यहाँ पर अच्छा लगता है तो फटाफट से सेशन को लाइक कर दें, अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर कर दें, जिससे वो भी इस सेशन का लाभ उठा सके। बिल्कुल आपकी राय, आपकी एडवाइस बहुत जरूरी है, ठीक है। इसी के साथ हम लोग सेशन को और फ्रूटफुल और हेल्पफुल बनाएंगे फाइनली, ठीक है। तो पार्टिसिपेशन आपका बहुत जरूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं फटाफट से, अब चलते हैं अपनी फर्स्ट न्यूज की तरफ, देखते हैं आज हमारी फर्स्ट न्यूज क्या कहने वाली है, ठीक है डियर। तो चलिए फोकस करते हैं न्यूज की तरफ। फर्स्ट is, first news आ रही है डियर अपॉइंटमेंट से। केरला कैडर के आईपीएस ऑफिसर नितिन अग्रवाल जी का अपॉइंटमेंट हुआ है as a BSF DG, director general के पद पर अपॉइंटमेंट हुआ है। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स से, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स में बीएसएफ में एज अ डीजी पद पर इनको अपॉइंट किया गया है। डियर अगर हम बात, बात करें इनकी तो ये आईपीएस ऑफिसर हैं, नितिन अग्रवाल जी की बात हो रही है। डियर अभी कुछ दिन पहले ही एक न्यूज मैंने डिस्कस की थी, शायद आपको ध्यान हो, बिल्कुल ध्यान होगा, बीएसएफ और बीजीबी इंडिया और बांग्लादेश के जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनके दोनों के डायरेक्टर जनरल बैठे थे और फाइनली ये फिफ्टी थर्ड आपका समिट था, फाइनली साथ में कॉन्फ्रेंस हुई थी, है ना। तो वहां पर जो हमारे बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल थे वो एडिशनल चार्ज था उनके पास। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, बीएसएफ के डीजी का जो पद है ये पिछले फाइव मंथ से क्या था, रिक्त था, खाली था। यहां पर एडिशनल चार्ज दिया गया था किसको, सुजोय थॉमसन जी को, है ना। अभी नाम देखेंगे उनका, सुजोय लाल थॉमसन जी के पास ये क्या था, एज अ एडिशनल चार्ज इनके पास में था। ये पद पिछले पांच महीनों से क्या था, रिक्त था, वैकेंट था, यानी इंटरिम आपके बीएसएफ डीजी थे वो, और उनका जैसे ही पांच महीने बाद इनको अपॉइंटमेंट किया गया तो फाइनली वो अपने आप ही क्या, ठीक है। चलिए कनेक्ट करते हैं, देखते हैं क्या पॉइंट्स हो रहे हैं, कैसे हम इसे कनेक्ट करेंगे इस न्यूज को, कैसे इसको देखेंगे। तो चलिए, है ना, नितिन अग्रवाल, तो डायरेक्टली डियर हमने यहां पर कैसे कनेक्ट करते हैं न्यूज को, जो भी न्यू व्यूअर्स हैं फाइनली वो समझ पाएंगे। नितिन अग्रवाल अपॉइंटमेंट है, तो डियर इस तरह से हम इसे कनेक्ट कर लेते हैं जिससे आसानी से हम फिगर के फॉर्मेट में ध्यान रख पाए, है ना। कोई भी न्यू ईयर है तो भाई जो भी फैक्ट्स होते हैं हम वो डायरेक्ट थ्योरी के पार्ट पर ना ले चल करके हम उसको फिगर के फॉर्मेट में क्रिएट करते हैं जिससे हम आसानी से उसे लॉन्ग रन तक याद रख पाए, ठीक है। और ये इसी फिगर्स में सारे पॉइंट्स हम ऐड कर लेते हैं जिससे हम उसे आसानी से ध्यान रख पाए। तो नितिन अग्रवाल जी का क्या हुआ है, अपॉइंटमेंट हुआ है, ठीक है। ये अपॉइंटमेंट कहां पर है भाई, बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी force, ठीक है, as a DG, director general, director general, ठीक है, director general Nitin Agarwal appointed as a director general border security force, BSF में इनको अपॉइंटमेंट मिला है, ठीक है डियर। अगर हम बात करें लास्ट फाइव मंथ से जो ये पद था ये वैकेंट था, यानी हम बात करें रिप्लेस किसको किया है, तो रिप्लेस जो किया है डियर वो किया है इन्होंने पंकज कुमार सिंह जी को। किसको रिप्लेस किया है? पंकज कुमार सिंह को रिप्लेस किया है। ये सेवानिवृत्त हो गए थे लास्ट फाइव ईयर पहले ही, last sorry last five month पहले, बिफोर फाइव मंथ, है ना, ओनली ऑन ध्यान रखिएगा, फाइव मंथ पहले ये क्या हो गए थे आपके, क्या हो गए थे आपके सेवानिवृत्त हो गए थे, ठीक है, पंकज कुमार सिंह। लेकिन एडिशनल चार्ज बीएसएफ के डीजी का, एडिशनल चार्ज बीएसएफ के डीजी का सुजोय लाल थॉमसन जी के पास था, सुजोय थॉमसन, सुजोय लाल थॉमसन के पास, ठीक है डियर, एडिशनल चार्ज था। चलिए देखते हैं यहाँ पे पॉइंट पे क्या लिखा हुआ है भाई। Nitin Agarwal as an IPS officer of 1989 Kerala cadre से बिलोंग करते हैं, has been appointed as the new director general of the border security force. New director general है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के। This appointment comes after a vacancy of over five months in the position, जैसा मैंने बताया। तो भाई फटाफट से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे या नोट करते चल रहे हैं तो बहुत ही अच्छा है, नोट करते चलिए। इसी फिगर में कोई आगे भी पॉइंट्स जो भी आएँगे आप इसी फिगर में उनको ऐड करते चलेंगे, ठीक है ना डियर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट is क्या बोल रहे हैं भाई, थर्टी फर्स्ट दिसंबर ट्वेंटी टू पंकज कुमार सिंह जी की सेवानिवृत्ति के बाद बीएसएफ प्रमुख का पद पाँच महीने से अधिक समय से क्या था, वैकेंट था, खाली था, ठीक है डियर। तो ये थर्टी फर्स्ट दिसंबर ट्वेंटी टू को, थर्टी फर्स्ट दिसंबर ट्वेंटी टू को पंकज कुमार सिंह, अभी जो लास्ट ही हमने स्लाइड पे कनेक्ट किया, पंकज कुमार सिंह जी को रिप्लेस किया है इन्होंने, ठीक है। वो तो इंटरिम आपके थे DG director general Sujoy Lal Thomson ji. पिछले पाँच महीनों से बीएसएफ का अतिरिक्त प्रभार केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी सीआरपीएफ के महानिदेशक जो हैं, सीआरपीएफ, सीआरपीएफ के जो डायरेक्टर जनरल हैं, सीआरपीएफ के director general, CRPF central reserve police force के जो डायरेक्टर जनरल हैं that is Sujoy Lal Thomson, जो अभी मैंने जस्ट आपको बताया, सुजोय लाल थॉम्स थायसन, सॉरी थायसन है डियर, थॉमसन नहीं है, ठीक है। नेम में इतना थोड़ा सा चेंज कर लीजिएगा, ठीक है।
सुजोय लाल थायसन, थायसन, ठीक है, सुजोय लाल थायसन। तो ये बीएसएफ डीजी के एज अ एडिशनल चार्ज इनके पास था। I hope आप समझ पा रहे होंगे। एक स्टूडेंट ने क्वेश्चन भी किया था कि सर ये बीएसएफ डीजी जो हैं ये अभी अपॉइंटमेंट हो गया है बिल्कुल नितिन अग्रवाल जी का, तो बिल्कुल Nitin Agarwal ji as a appoint हुए हैं। रिप्लेस इन्होंने किसको किया है? पंकज कुमार सिंह जी को किया है, लेकिन ये सेवानिवृत्त हो गए थे थर्टी फर्स्ट दिसंबर ट्वेंटी टू। डियर एक वर्ड यूज होता है इंटरिम, आप सभी ने ये वर्ड सुना होगा, और ये वर्ड जो यूज होता है ये वर्ड अधिकतर आपने बजट में सुना होगा, है ना, इंटरिम बजट। तो इंटरिम वर्ड का क्या मतलब होता है यहाँ पर मैं थोड़ा सा क्लियर करूंगा, I hope आप समझिएगा। हिंदी में हम इसे बोल देते हैं अंतरिम, हिंदी में क्या बोल देते हैं? अंतरिम। ये वर्ड का मतलब होता है क्या? टेम्परेरी। क्या होता है? टेम्परेरी। टेम्परेरी, जब किसी चीज को हम टेम्परेरी रूप से यूज करते हैं तब हम इंटरिम बोल देते हैं। जैसे सीआरपीएफ के जो डायरेक्टर जनरल हैं, सीआरपीएफ के डायरेक्टर जनरल सुजोय लाल थायसन, ये एज अ परमानेंट कहां पे डायरेक्टर जनरल है? सीआरपीएफ में, लेकिन इनको एडिशनल चार्ज, अतिरिक्त प्रभार दे दिया गया बीएसएफ के डीजी का। कब से? इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस से, यानी थर्टी फर्स्ट दिसंबर, थर्टी फर्स्ट दिसंबर दो हज़ार बाईस से, जब से आ, ये पंकज कुमार सिंह जी क्या हो गए थे, एज अ सेवानिवृत्त हो गए थे, तब से इसका काम कौन देख रहा था? सुजोय लाल थायसन जी आपके देख रहे थे, जो कि एज अ हमारे सीआरपीएफ के डीजी है। तो ये एज अ इंटरिम डीजी है ना, बीएसएफ के कैसे डीजी बोल सकते हैं? इंटरिम डीजी के रूप में, यानी अंतरिम डीजी के रूप में ये देख रहे थे सुजोय लाल थायसन। अब अपॉइंटमेंट हो चुका है तो फाइनली वो सीआरपीएफ के डीजी रहेंगे। यहां पर हमको नए नितिन अग्रवाल जी मिल गए, जो कि बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल के रूप में एज अ अपॉइंट हो गए हैं। I hope इतना आप क्लियर समझ पा रहे होंगे। यानी इंटरिम वर्ड कहीं भी यूज होता है तो ये टेम्परेरी रूप से यूज होता है। यानी Sujoy Lal Thaissan ji as a temporary रूप से काम कर रहे थे, जब तक कोई नया अपॉइंट होकर नहीं आता तब तक इन्होंने यह कार्यभार संभाला। इंटरिम का मतलब अंतरिम, यानी जब हमारा बजट पूरे फाइनेंशियल ईयर का ना होकर के, यानी ओवरऑल ट्वेल्व मंथ्स का ना होकर के कुछ कम टाइम पीरियड का होता है, यानी six months, four months, three months, eight months, पूरे ट्वेल्व मंथ्स का ना हो तो वो हमारा इंटरिम बजट कहलाता है। अगर हम बात करें स्वतंत्र भारत के बाद जो हमारा पहला बजट आया था वो छब्बीस नवंबर नाइनटीन फोर्टी सेवन को रिप्रेजेंट किया गया था, और इसे रिप्रेजेंट किसने किया था? आर के शनमुखम चेट्टी जी ने। आर के शनमुखम शनमुखम आर के शनमुखम चेट्टी जी ने पेश किया था। और ये भी बजट हमारा कैसा था? इंटरिम बजट था। इंटरिम क्यों था डियर? क्योंकि ये जो बजट था हमारा, ये बजट पूरे फाइनेंशियल ईयर का नहीं था। सबसे पहली चीज, ये ऐसा बजट था जो जो आपका पेश कब किया गया? 26 नवंबर 1947 को, लेकिन इससे जो कवर किया गया था वो जब से देश हमारा आजाद हुआ यानी 15 अगस्त 1947 से 15 अगस्त 1947 से 31 मार्च 1948 तक अप्लाई था, यानी सात महीने पंद्रह दिन का ये बजट था। तो ये एक साल से कम का हो गया। तो हमारा स्वतंत्र भारत आफ्टर इंडिपेंडेंस के बाद जो बजट आया था वो हमारा इंटरिम बजट ही था। यहीं से इंटरिम बजट की अवधारणा आई। और इंटरिम बजट आता कब है भाई? इलेक्शन ईयर जब हमारा होता है, अभी 2024 लोकसभा चुनाव आएगा तो इंटरिम बजट आएगा, या फिर कोई ऐसी कंडीशन हो गई कि हम पूरे साल का बजट नहीं ला पाते, कोई इमरजेंसी जैसी कंडीशन हो गई, तो फाइनली उस टाइम पे भी आपके इंटरिम बजट लेकर आते हैं। क्लियर है इतनी बात सभी को? ठीक है, I hope इतना आपको क्लियर हो रहा होगा डियर। चलिए इसी के साथ हम लोग चलते हैं नेक्स्ट is. Next बात करें तो नेक्स्ट बिल्कुल नेक्स्ट न्यूज निकल आ रही है स्टेट Current Affairs से ये पॉइंट निकल कर आएगा, है ना। किस कैटेगरी में जाएगी तो स्टेट न्यूज की तरफ जाएगी, स्टेट Current Affairs है ये। एमपी गवर्नमेंट की बात करें, बिल्कुल क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलेंगे डियर। सारे से सारे जो न्यूज होती हैं बहुत ही सिलेक्टेड और रिलेवेंट होती हैं। जो भी पॉइंट्स यहाँ पर बताए जाते हैं वो कनेक्ट होते हैं फाइनली। आप अपने मॉक में आने वाले अपकमिंग Exams में आपको ये क्वेश्चन या यहाँ से ये पॉइंट्स देखने को मिलेंगे, ठीक है ना, बिल्कुल पॉसिबिलिटी रहती है। एमपी गवर्नमेंट की बात हो रही है डियर, मध्य प्रदेश सरकार ने क्या किया है, अनाउंस किया है one thousand five hundred crore, 1500 crore पर जो आपका इंटरेस्ट है वो इंटरेस्ट क्या किया है, वेवर किया है, इसमें छूट दी है, ब्याज की माफी कर दी है, ब्याज को माफ कर दिया है मध्य प्रदेश सरकार ने। यहां से कितने किसानों को लाभ मिलेगा, आठ लाख फार्मर्स को यहां से बेनिफिट मिलेगा। इसके अलावा और क्या किया गया है डियर, मध्य प्रदेश राज्य सरकार की अगर हम बात करें तो वो किसानों को ईयरली चार हजार रुपए देती थी, अब इस अमाउंट को बढ़ाकर छह हजार रुपए कर दिया गया है। और मध्य प्रदेश सरकार यानी बात हो रही है किसकी, शिवराज सिंह चौहान की, जिन्हें हम निक नेम की तरीके से क्या मामू के नाम से जानते हैं, है ना, मामू बोल देते हैं शिवराज सिंह चौहान जी को। तो बिल्कुल एमपी सरकार ने आठ लाख किसानों के लिए पंद्रह सौ करोड़ रुपए के ब्याज की माफी की घोषणा की है। एक ये अमाउंट, एक ये पॉइंट है और एक और पॉइंट है कि जो चार हजार रुपए किसानों को मिलता था मध्य प्रदेश राज्य सरकार की तरफ से, अब उसका अमाउंट बढ़ाकर कितना कर दिया गया है, छह हजार रुपए कर दिया गया है, है ना। तो यहाँ पे बिल्कुल, और हाँ एक और कंफ्यूजन आ रहा होगा कि सर जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किसान सम्मान निधि मिलती है डियर, वो सेंट्रल गवर्नमेंट का है, वो तो मिलेगा ही मिलेगा। यानी अब आप ऐसे समझ सकते हैं कि राज्य सरकार दे रही है छह हजार रुपए और केंद्र सरकार से भी मिल रहा है छह हजार रुपए, ठीक है डियर। चलिए कनेक्ट करते हैं न्यूज को, देखते हैं कैसे पॉइंट और कैसे कनेक्ट करेंगे। चलिए फटाफट से आ जाते हैं। <coughs> एमपी गवर्नमेंट, मध्य प्रदेश राज्य सरकार, एमपी गवर्नमेंट। यहां पर डियर अगर हम बात करें तो दो चीजें भाई, जैसे बताया जो मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना, मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना। ये मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना में अगर हम बात करें तो अभी तक जो अमाउंट दिया जाता था वो कितना था? फोर थाउज़ेंड था पर ईयर। अब इसको इंक्रीज करके कितना कर दिया है? सिक्स थाउज़ेंड कर दिया गया है। ठीक है, एक तो ये बात हो गई। इसके अलावा हम जो लोन वेवर की बात कर रहे हैं, लोन वेवर किया गया है कितने अमाउंट का? 1500 सीआर। ठीक है, कितने किसान यहाँ से बेनिफिटेड होंगे? एट लाख फार्मर्स। ठीक है डियर, तो ये पॉइंट आपके इस तरह से यहाँ पर कनेक्ट हो पा रहे होंगे। ठीक है, और भी पॉइंट आएँगे उनको भी कनेक्ट करेंगे। ठीक है, तो एमपी गवर्नमेंट, मध्य प्रदेश राज्य सरकार इस मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना के ज़रिए चार हज़ार रुपए ईयरली देती थी, अब इसके अमाउंट को बढ़ाकर छह हज़ार रुपए कर दिया गया है। लोन वेवर हुआ है कितना? पंद्रह सौ करोड़ का, और एट लाख फार्मर्स यहाँ से क्या होंगे? बेनिफिट होंगे। ब्याज की माफ़ी दे दी गई है। ठीक है, किसके द्वारा? पंद्रह सौ करोड़ रुपए, बिल्कुल ब्याज की माफ़ी की घोषणा की। बिल्कुल आप देख पा रहे हैं जहाँ पर यह हुआ है किसान कल्याण महाकुंभ, है ना डियर। ये अगर हम बात करें तो मोहनपुरा में हुआ है, ग्यारह लाख से अधिक किसानों को दो हज़ार एक सौ तेईस करोड़ की ब्याज माफ़ी है। ठीक है डियर, बहुत सारे पॉइंट्स हैं, चलिए देखते हैं। और यहाँ पर भी हमारे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह भी क्या थे, बिल्कुल मौजूद थे। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ़ चलते हैं। नेक्स्ट is देखिए क्या बोल रहे हैं, he also announce the waiver of interest rupee, जैसा अभी हम पहले देख चुके हैं वेवर ऑफ़ इंटरेस्ट दिया गया है, वेवर ऑफ़ इंटरेस्ट कितना है? 1500 सीआर। ठीक है, कितने फार्मर्स बेनिफिटेड होंगे? एट लाख फार्मर्स। ठीक है, जस्ट अभी हम लोग देख चुके हैं eight lakh farmers. In the first phase under the Chief Minister Farmers Interest Waiver Scheme, Chief Minister Farmers Interest Waiver Scheme. ठीक है डियर, मुख्यमंत्री किसान ब्याज माफ़ी योजना, है ना। तो फाइनल आप इतना ध्यान रखिएगा, मुख्यमंत्री किसान ब्याज माफ़ी योजना, it's a very simple है, बहुत सारे पॉइंट आप कनेक्ट कर पा रहे होंगे, है ना। चलिए इतना क्लियर है, हम लोग चलते हैं आगे। नेक्स्ट is देखते हैं पॉइंट क्या बोल रहे हैं। भाई देखो, मध्य प्रदेश के राजगढ़ ज़िले में ये जो हुआ है, ये कहाँ पर हुआ है? मध्य प्रदेश के राजगढ़ ज़िले में, राजगढ़ डिस्ट्रिक्ट।
राजगढ़ डिस्ट्रिक्ट के कहां पर? मोहनपुरा, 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 ठीक है। मध्य प्रदेश के राजगढ़ जिले के मोहनपुरा में आयोजित किसान कल्याण महाकुंभ, डियर इसको नाम दिया गया किसान कल्याण महाकुंभ, तो यह भी पॉइंट बिल्कुल आप ध्यान रखेंगे कि हाल ही में किसान कल्याण महाकुंभ अभी कहां पर हुआ और इसमें किसने पार्टिसिपेट किया था। तो यहां पर मिनिस्टर ऑफ डिफेंस जो है हमारे फाइनली वो थे किसान कल्याण कुंभ, किसान कल्याण कुंभ, ठीक है, किसान कल्याण महाकुंभ, महाकुंभ सॉरी महाकुंभ, किसान कल्याण महाकुंभ को संबोधित करते हुए राजनाथ सिंह ने कहा कि देश का किसान अन्नदाता या जीवनदाता ही नहीं बल्कि भविष्यदाता भी है, क्योंकि वे अपने माध्यम से देश के मजबूत भविष्य की नींव रख रहे हैं। ठीक है डियर, ये पॉइंट यहां पर बोला गया। अब देखो कैसे पॉइंट कनेक्ट करोगे, क्या क्या पॉइंट ध्यान रखते हैं। मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने किसानों के लोन पर जो इंटरेस्ट है, ब्याज है, उसकी माफी दी है और यह अमाउंट एक हजार पांच सौ करोड़ रुपए का है जो माफ किया गया है। यहां से कितने किसान बेनिफिटेड होंगे? एट लाख फार्मर्स बेनिफिटेड होंगे। दूसरा पॉइंट, मुख्यमंत्री, दूसरा पॉइंट हम बात करें जो चार हजार रुपए ईयरली दिया जाता था किसानों को, उसकी अमाउंट को बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? सिक्स थाउजेंड रुपी कर दिया गया है। कितना कर दिया गया है? छह हजार रुपए कर दिया गया है मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना के अंतर्गत जो दिया जाता था। ठीक है, दूसरा पॉइंट ये हो गया। नेक्स्ट पॉइंट अगर हम बात करें मुख्यमंत्री किसान ब्याज माफी योजना से, बताया ही मैंने पॉइंट। ठीक है, मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना जहां पे चार हजार रुपए ईयरली मिलता था, अब कितना मिलेगा? सिक्स थाउजेंड। ठीक है डियर। फिर किसान कल्याण महाकुंभ का आयोजन कहां पर हुआ है? तो मध्य प्रदेश के राजगढ़ डिस्ट्रिक्ट के मोहनपुरा में हुआ और यहां पर <coughs> हमारे minister of defence Rajnath Singh ji भी क्या थे? मौजूद थे। ठीक है डियर, I hope इतना आपको क्लियर होगा, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होगा, बहुत ज्यादा कोई भी नहीं, डायरेक्टली यहीं से क्वेश्चंस आपके फ्रेम होंगे, वो क्वेश्चंस भी हम देखेंगे। ठीक है, चलिए चलते हैं नेक्स्ट न्यूज की तरफ। नेक्स्ट न्यूज बिल्कुल आ रही है डियर, ओवर फिफ्टी सेवन थाउजेंड, सत्तावन हजार, फिफ्टी सेवन थाउजेंड से अधिक माइग्रेंट वर्कर्स को, माइग्रेंट वर्कर्स को क्या किया गया है? रजिस्टर किया गया है one nation one anganwadi programme में। डायरेक्टली देखो कैसे कनेक्ट करोगे, one nation one anganwadi programme. ठीक है, चलिए one nation one nation one anganwadi programme, one nation one anganwadi programme. ठीक है, one nation one anganwadi programme, fifty seven thousand, fifty seven thousand migrant workers, migrant वर्कर्स को क्या किया गया है? रजिस्टर्ड किया गया है, रजिस्टर्ड, रजिस्टर्ड, जिससे जो भी गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं उनका लाभ उनको दिया जा सके। I hope इतना आप क्लियर कर पा रहे होंगे। डायरेक्टली क्वेश्चन आएगा one nation one anganwadi programme के जरिए अभी हाल ही में कितने माइग्रेंट वर्कर्स को यहाँ पर रजिस्टर्ड किया गया है या सत्तावन हजार माइग्रेंट वर्कर्स को रजिस्टर्ड कहाँ किया गया है? One nation one anganwadi programme में किया गया है। यार इसका बेनिफिट क्या है? बहुत सारी गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं, फाइनली उनका लाभ इनको यहाँ पर मिल सके, है ना। देश भर में विशेष रूप से एक राष्ट्र एक आंगनबाड़ी कार्यक्रम के लिए सत्तावन हजार से अधिक प्रवासी श्रमिकों ने पंजीकरण कराया है। कार्यक्रम के तहत यदि लोग दूसरे राज्य में स्थानांतरित होते हैं तो वे छह साल से कम उम्र के बच्चों, गर्भवती महिलाओं और स्तनपान करने कराने वाली माताओं की ओर दिए जाने वाले लाभों का लाभ उठा सकते हैं। भाई बहुत होता है माइग्रेंट, है ना, वर्किंग के लिए एंड, uh, अपने रोजगार के लिए एक राज्य से किसी दूसरे राज्य में जाते हैं, माइग्रेंट, uh, वर्कर्स होते हैं फाइनली, तो वो क्या हो पाते हैं, यहाँ से वंचित रह जाते हैं, तो वो यहाँ से वंचित ना रह पाए, गवर्नमेंट की जो भी स्कीम्स है फाइनली उनका लाभ उठा सकें, तो यहाँ पर ये रजिस्ट्रेशन किया गया है one nation one anganwadi programme में के अंतर्गत। I hope इतना आपको क्लियर हुआ होगा। बहुत ज्यादा डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है, सीधा सा सिंपल सा as a info, info type में ये आपकी न्यूज है, एज अ इंफॉर्मेशन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या पॉइंट बन रहे हैं। नेक्स्ट is महिला एवं बाल विकास मंत्रालय। बिल्कुल क्लियर, ये अगर हम बात करें किसके अंडर में आएगा तो ministry of, ministry of women and child development, ministry of women and child development, ठीक है। इन्होंने क्या बोला है भाई, एक ऐप है <coughs> पोषण ट्रैकर ऐप, ठीक है ना, Poshan tracker app, Poshan tracker app, Poshan tracker app से आसानी से इनको केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के बीच में, यानी central government, central and state के बीच कोऑपरेट हो सकता है, कोऑपरेशन हो सकता है और इनको जो भी बेनिफिट दिए जा सकते हैं, इनको बेनिफिट पहुंचाए जा सकते हैं आसानी के साथ। कौन सा ऐप है? Poshan tracker app, Poshan tracker app, और ये ministry of women and child development के अंडर में आता है, ठीक है डियर। चलिए नेक्स्ट is देखते हैं क्या पॉइंट बन रहे हैं। आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को कुशल सेवा वितरण के लिए सरकारी ई मार्केट, है ना, सरकारी e market, government e market के माध्यम से खरीदे गए स्मार्टफोन प्रदान किए जा रहे हैं। बिल्कुल सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों द्वारा कुल 8.66 लाख, 8.66 लाख ऐसे फोन खरीदे गए हैं। ठीक है डियर, तो I hope बस इतना ही पॉइंट है, हमें ध्यान रखना है। सत्तावन हजार, अ, वर्कर्स हैं, माइग्रेंट वर्कर्स हैं, जिनको one nation one anganwadi programme में क्या किया गया है, रजिस्टर्ड किया गया है। ठीक है ना डियर, एज अ इंफॉर्मेशन है, लेकिन ये न्यूज एज अ आपका, अ, पूछ दी जाती है इस तरह की, अ, फैक्ट नेशनल न्यूज के अंदर आएगा, ये नेशनल न्यूज की कैटेगरी में रहेगी। I hope इतना क्लियर है। चलिए फटाफट से हम लोग चलते हैं नेक्स्ट is. Next is अगर हम बात करें तो डियर यहाँ पर भी अपॉइंटमेंट निकल कर आ रहा है और ये अपॉइंटमेंट है इंडिगो के सीईओ पीटर एल्बर्स का। सीधी से सीधा सा पॉइंट है, पीटर एल्बर्स इंडिगो के सीईओ हैं, है ना, इंडिगो के सीईओ हैं पीटर एल्बर्स, और इनको आईएटीए में बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के लिए एज अ अपॉइंट किया गया है। इलेक्ट हुए हैं ये आईएटीए में बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की तरह से। ठीक है, चलिए देखते हैं पीटर एल्बर्स। तो सबसे पहले कैसे कनेक्ट करेंगे भाई, पीटर एल्बर्स इंडिगो के सीईओ हैं ये, है ना, तो यहीं पर हम लिख लेंगे इंडिगो सीईओ, इंडिगो सीईओ। ठीक है, एज अ अपॉइंट हुए हैं, एज अ अपॉइंटमेंट, अपॉइंटमेंट, ठीक है, अपॉइंटमेंट हुआ है। अपॉइंटमेंट कहां पर हुआ है डियर, आईएटीए यानी international, international air transport association, transport association at a board of governor. Chair elect हुए हैं, चेयर इलेक्ट हुए हैं ऑफ आईएटीए। ठीक है, और यार यहां पर ये board of governors, board of governors. ठीक है डियर, एज अपॉइंटमेंट आईएटीए में है। ठीक है, इंडिगो हैज अनाउंस्ड, ये किसने अनाउंस किया है, इंडिगो ने अनाउंस किया। IndiGo, IndiGo has announced that is CEO Peter Elbers has been elected as the chair elect of the International Transport Association Board of Governors. ठीक है, पीटर एल्बर्स का नाम ध्यान रखना है। और फाइनली ये इंडिगो के सीईओ हैं, चेयर इलेक्ट हुए हैं आईएटीए में, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स हुए हैं, international transport, international air transport association, international air transport association. ठीक है डियर, चलिए देखते हैं कुछ और पॉइंट ऐड करते हैं भाई। वह वर्तमान अध्यक्ष रैवेंडियर के सीईओ यवोन मंजी मैकलो का स्थान लेंगे। भाई किसको रिप्लेस किया इन्होंने, तो वहीं पर ये पॉइंट ऐड कर लीजिएगा डियर। मैं नेक्स्ट स्लाइड पे आ गया हूं तो मैं यहीं पर इसको कनेक्ट कर देता हूं। ये जो है रिप्लेस इन्होंने किसको किया है, अगर हम बात करें तो रेवेंडियर सीईओ, रेवेंडियर सीईओ हैं मैंजी मैकलो, युवॉन मैंजी मैकलो, है ना, युवॉन मैंजी मैकलो, मैंजी मैकलो भी ध्यान रख सकते हो, जरूरी नहीं कि पूरा ही नाम ध्यान रखो, है ना, थोड़ा सा भी ध्यान रहेगा तो फाइनली ऑप्शन में टिक हो जाएगा। युवॉन मैंजी मैकलो फाइनली ये क्या है आपके, इनको रिप्लेस किया है, ये रेवेंडिया के सीईओ हैं, है ना, ये रेवेंडियर के सीईओ हैं, रेवेंडियर के सीईओ हैं, जिनको रिप्लेस किया है किसने, पीटर एल्बर्स ने, जो कि इंडिगो के सीईओ हैं। और इंडिगो के जो सीईओ हैं पीटर एल्बर्स, अब ये सीईओ, अब ये as a governor, board of governor, as a chair elect किए गए हैं, कहां पर, आईएटीए में, ठीक है, कहां इलेक्ट किए गए हैं, आईएटीए में। और इनसे पहले आईएटीए में कौन था, तो युवान मैंजी मैकलो थे, युवान मैंजी मैकलो थे, इन्हीं को रिप्लेस किया है। I hope इतना आपको क्लियर हुआ होगा। क्लियर है इतना डियर सभी को, इतना क्लियर होगा। चले नेक्स्ट, चलिए नेक्स्ट is अगर हम देखें तो कुछ स्टैटिक फैक्ट देख लेते हैं डियर। आईएटीए की अगर हम बात करें तो इंटरनेशनल, आईएटीए की अगर हम बात करें तो इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन है। फॉर्मेशन की अगर हम बात करें तो फॉर्मेशन डियर हुआ नाइन अप्रैल, नाइनटीन्थ अप्रैल 1945, 19 अप्रैल 1945 को इसका फॉर्मेशन हुआ है, 78 इयर्स हो गए हैं, है ना, हवाना क्यूबा में। फाइनली टाइप अगर बात करें तो इंटरनेशनल ट्रेड एसोसिएशन की तरह से काम करता है। इंटरनेशनल ट्रेड एसोसिएशन के अंडर में ITA, international trade association. Headquarter कहाँ है, डायरेक्टली पूछ सकते हैं, न्यूज में रहा है आईएटीए, तो डियर कनाडा के मॉन्ट्रियल में इसका हेडक्वार्टर है, कनाडा के मॉन्ट्रियल में हेडक्वार्टर है। मेंबरशिप की बात करें तो मेंबरशिप 303 एयरलाइंस इन 123 कंट्रीज, यानी 123 कंट्रीज की कितनी एयरलाइंस इसके अंडर में आती हैं, 303 airlines, 303 airlines. Dear director general की बात करें तो विली वॉल्स इसके डायरेक्टर जनरल हैं, विली वॉल्स इसके डायरेक्टर जनरल हैं। तो स्टैटिक फैक्ट भी आपके लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट होंगे आईएटीए के। इतना क्लियर है आप सभी को तो एक बार यस कर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है डियर। अगर आप सेशन को एंजॉय कर रहे हैं तो फटाफट से लाइक कर दें यार। ये सारे फैक्ट और पॉइंट्स है ना, ये पूरा एक कंपाइल करने में सेशन को बिल्कुल टाइम लगता है, वक्त लगता है, मेहनत लगती है। तो अगर आप इस मेहनत को पसंद करते हैं तो फाइनली फटाफट से लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ अधिक से अधिक बिल्कुल शेयर करें, जिससे वो भी कनेक्ट हो सके और फाइनली फिर डेली रेगुलर रूटीन में वो सेशन में आ सके और ये फ्रूटफुल रहे उनके लिए सेशन, ठीक है डियर। तो I hope इतना आपको क्लियर होगा। चलें इसी के साथ हम लोग चलते हैं नेक्स्ट is next news की तरफ। नेक्स्ट न्यूज बात हो रही है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है। अगर हम बात करें यूएई की, यूनाइटेड अरब इमिरेट्स ने इमर्ज किया है, फोर्थ लार्जेस्ट इन्वेस्टर बन गया इंडिया के लिए। कौन सा इन्वेस्टर बना है भाई, फोर्थ लार्जेस्ट इन्वेस्टर। मैप में भी आप देख पा रहे होंगे मिडिल ईस्ट में यहां पर आपका यूएई पड़ता है, यूनाइटेड अरब इमिरेट्स। और इंडिया की बात करें तो बस बिल्कुल बहुत ज्यादा दूरी नहीं है, है ना, मैप में हमें बहुत ज्यादा दूरी नहीं दिखाई देती है, है ना। वन सेकेंड, मैंने कुछ ज्यादा ही इसको इधर कर दिया है, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो बिल्कुल ये आपका यूएई आएगा यहां से, और यहां हटो भाई तुम, हाँ, यहाँ से ये हम आ गए इंडिया में, ठीक है ना डियर, तो बिल्कुल ठीक है। चलिए, तो ये हमारा फोर्थ लार्जेस्ट इन्वेस्टर हो गया है इंडिया के लिए, कौन? यूएई। अगर हम सबसे बड़े इन्वेस्टर की बात करें तो फर्स्ट लार्जेस्ट इन्वेस्टर कौन है इंडिया के लिए? सिंगापुर है। सेकंड कौन है? मॉरिशस है। थर्ड कौन है? यूएस है। और फोर्थ कौन है? यूएई हुआ है। और ये हुआ क्यों? यूएई भाई क्यों हो गया, ऐसा क्या हो गया कि यूएई हमारा क्या हो गया, फोर्थ लार्जेस्ट हो गया? तो डियर ये इस वजह से हुआ क्योंकि हमने लास्ट ईयर, क्योंकि हमने लास्ट ईयर क्या साइन अप किया था, हमने लास्ट ईयर साइन अप किया था एक, एक, अ, एमओयू साइन किया था। क्या साइन किया था? एक एमओयू साइन किया था डियर। कौन सा एमओयू साइन किया था भाई? आपने बहुत सुना होगा, एफटीए एग्रीमेंट साइन किया था। एफटीए एग्रीमेंट साइन किया था, जिसे बोलते हैं मुक्त व्यापार समझौता, हिंदी में बोलते हैं मुक्त व्यापार समझौता। FTA stands for free trade agreement. Free trade agreement को हमने साइन किया था यूएई के साथ, है ना। इंडिया ने साइन किया था, India sign up FTA agreement sign किया था किसके साथ? यूएई के साथ। उसी का ये रिजल्ट निकल कर आया है कि हमारा फोर्थ लार्जेस्ट इन्वेस्टर हो गया है कौन? यूएई। ठीक है, चलिए कनेक्ट करते हैं फटाफट से, देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। रिपोर्ट के अनुसार 2021-22 में सातवें की तुलना में, यानी पहले हमारा सेवेंथ लार्जेस्ट इन्वेस्टर रहता था और फाइनली तुलना में 2022-23 में यूएई भारत का चौथा सबसे बड़ा निवेशक बन गया है, है ना, फोर्थ लार्जेस्ट इन्वेस्टर बन गया है। तो डियर लास्ट इज हम कैसे कनेक्ट करें, तो that is India लिख दिया हमने एक तरफ, है ना। नेक्स्ट is हमने यहां पर यूएई लिख दिया और यूएई हमारा fourth largest, fourth largest investor in India, fourth largest investor in India. अब इसी के साथ हम बात कर लेते हैं यहाँ पे फर्स्ट लार्जेस्ट इन्वेस्टर कौन है, फर्स्ट लार्जेस्ट इन्वेस्टर कौन है, तो फर्स्ट लार्जेस्ट है डियर सिंगापुर। सेकंड लार्जेस्ट कौन है, सेकंड लार्जेस्ट की बात करें तो डियर निकल कर आता है मॉरिशस। थर्ड लार्जेस्ट कौन है, तो थर्ड लार्जेस्ट डियर निकल कर आता है यूएस। और फोर्थ लार्जेस्ट कौन है, फोर्थ लार्जेस्ट हमारे लिए यूएई निकल कर आता है। I hope इतना पॉइंट आपको क्लियर होगा, बिल्कुल आप कनेक्ट कर पा रहे होंगे। और ये सब पॉसिबल कैसे हुआ है, एक एमओयू साइन करने से, और उस एमओयू को हम क्या बोलते हैं, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट। ये हमने साइन अप किया था कब, लास्ट ईयर। लास्ट ईयर हमने ये साइन किया था। ये इफेक्ट में आया था मई 2022 से ये एग्रीमेंट इफेक्ट में आया था। ठीक है डियर, चलिए देखते हैं कुछ और पॉइंट्स को। बिल्कुल, the United Arab Emirates with which India implemented a comprehensive free trade agreement in May last year, है ना, has emerged as the fourth largest investor in India during <coughs> 22 and 23. Dear, अगर आप देखिए, अगर आप लाइव सेशन को सुन रहे हैं, है ना, कंटिन्यू आप सेशन को सुन रहे हैं, पीडीएफ के भरोसे अगर आप हैं तो पीडीएफ से डियर चीजें क्लियर नहीं होती हैं। क्या किस पॉइंट पे क्या बताया गया, क्या समझाया गया, किस तरह से कनेक्ट किया गया, तो कनेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कनेक्टिंग द पॉइंट्स, है ना, जैसे मैंने बताया कनेक्टिंग द पॉइंट, जैसे जैसे आप पॉइंट्स को कनेक्ट करेंगे, Current Affairs के फैक्ट्स को कनेक्ट करेंगे, तभी आप न्यूज को बहुत आसानी से क्या कर पाएंगे, समझ पाएंगे, है ना। तो बिल्कुल जैसा अभी मैंने डिस्कस किए सारे पॉइंट, तो देखिए एज वेल एज थ्योरी के पार्ट पे भी वही सारी बातें लिखी हुई है, लेकिन जब हम उसे डिस्कस करते हैं तो फाइनली हम आसानी से उसे कनेक्ट कर पाते हैं। ठीक है डियर, तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का ही ये कमाल है कि फोर्थ लार्जेस्ट इन्वेस्टर हो गया इंडिया के लिए कौन, यूएई। ठीक है, चलिए कुछ और आगे चलते हैं, देखते हैं क्या पॉइंट्स बन रहे हैं। भाई बिल्कुल अभी हमने सिंगापुर की बात की, फाइनल वही पॉइंट यहाँ पर लिखे हुए हैं। हाँ, यहाँ पर अमाउंट जरूर यहाँ पर दे दिया गया है, 17.2 बिलियन डॉलर है, है ना, सबसे बड़ा निवेशक है। और फिर इसके बाद मॉरिशस की बात करें तो 6.1 बिलियन डॉलर है, यूएस की बात करें तो 6 बिलियन डॉलर है। तो डियर बिल्कुल ये पॉइंट भी हम लोग वहीं पर कनेक्ट कर लेते हैं। अगर हम सिंगापुर की बात करें तो कितना है, 17.2 बिलियन डॉलर। अगर हम मॉरिशस की बात करें तो कितना है, 6.1 बिलियन डॉलर। अगर यूएस की बात करें तो कितना है, 6 बिलियन डॉलर। ठीक है डियर, ये आपके अमाउंट और फिगर्स भी एज अ इंपॉर्टेंट रहेंगे। ठीक है डियर, चलिए मैं इधर हो जाता हूं साइड में, आप फटाफट से फोटो ले लीजिए अगर आपको लेना है, फोटो ले लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, और नोट्स अगर बनाते चल रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, कनेक्ट करते चलिए और नोट्स को क्रिएट करते चलिए। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक्टिव तरीके से अगर आप नोट्स क्रिएट करते चल रहे हैं, नोट डाउन करते चल रहे हैं अपनी Current Affairs की कॉपी में, तो उससे बेटर कोई ऑप्शन है ही नहीं, है ना डियर। कुछ चीजें ऐसी होती हैं हमें करना पड़ता है, उसका कोई सब्सटीट्यूट नहीं होता, है ना, कभी कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं होती। हाँ ये चीज है, आप प्रैक्टिस करते हैं तो आप उस चीज को बहुत ही आसानी से करने लगते हैं। ठीक है, तो वो प्रैक्टिस का कमाल होता है। वो किसका कमाल होता है, प्रैक्टिस का। किसी भी चीज का कोई शॉर्टकट नहीं होता, है ना, शॉर्टकट नहीं होता। हाँ कोड वर्ड्स होते हैं जिसे हम आसानी से ध्यान रख पाए, क्लू वर्ड्स होते हैं, लेकिन किसी चीज का कोई शॉर्टकट नहीं होता। ठीक है डियर, चलिए चलते हैं फटाफट से नेक्स्ट is. तो डियर बिल्कुल इसके बाद हम लोग चलें तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा बात की गई है, क्या बता रहे हैं यहाँ पे, भारत में यूएई निवेश मुख्य रूप से सेवाओं, भाई किस चीज पर फोकस करता है, तो सर्विसेज, समुद्री परिवहन, बिजली और निर्माण गतिविधियों जैसे क्षेत्रों से है। संयुक्त अरब अमीरात से प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई में वृद्धि के लिए महत्वपूर्ण कारकों में से एक 18 फरवरी 2022 को 18 फरवरी 2022 को भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच एक व्यापक आर्थिक भागीदार समझौता पर हस्ताक्षर किए गए थे। और यह जो एमओयू था जो मैंने अभी बताया एफ एफटीए को लेकर फॉरेन ट्रेड एग्रीमेंट, तो ये ये फर्स्ट मई 2022 से क्या हुआ था, इफेक्ट में आया था 1 मई 2022 से। इफेक्टेड, इफेक्टेड हुआ था फर्स्ट मई 922 से, लेकिन इसे साइन अप कब किया गया था? 18 फेब 922 को। ये डेट्स आपसे कोई पूछने नहीं आएगा, बस मैंने बता दिया है ना dear. Same as well as slide आपका एज इंग्लिश में अवेलेबल है। सी ए पी ए बात, बात की गई है, comprehensive economic partnership agreement, comprehensive economic partnership agreement, ठीक है डियर। चलिए इसी के साथ हम लोग चलते हैं नेक्स्ट न्यूज की तरफ। नेक्स्ट न्यूज आ रही है आपकी अपॉइंटमेंट से। बिल्कुल ये अपॉइंटमेंट अपने आप में बहुत ही बिल्कुल नया है, बिल्कुल किस तरह से नया है चलिए देखते हैं। इस तरह से नया है कि हम बात करें कैरेन काजी, कैरेन काजी की बात हो रही है। कैरेन काजी जो है डियर, ये बिकम्स स्पेसएक्स के यंगेस्ट सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं। आप गेस कर सकते हैं कि इनकी उम्र कितनी होगी dear, only on 14 years old. ये केवल 14 साल के हैं, मात्र 14 साल के हैं कैरेन काजी। कैरेन काजी स्पेसएक्स के सबसे युवा सॉफ्टवेयर इंजीनियर बने हैं, स्पेसएक्स के सबसे युवा सॉफ्टवेयर इंजीनियर बने हैं कैरेन काजी, ठीक है। Karen Kazi becomes SpaceX youngest software engineer, ठीक है डियर। चलिए देखते हैं यहाँ पर देखिए क्या पॉइंट हो रहे हैं, कैसे हम इसे कनेक्ट कर पाएंगे बहुत ही आसानी से। तो फटाफट से Karen Kazi appointed as a software engineer, software engineer कहां पर है भाई? स्पेसएक्स में, ठीक है, स्पेसएक्स में। एंड then, uh, software engineer हैं कैरा काजी हैं, एज अ अपॉइंटमेंट हुए हैं, ठीक है, स्पेसएक्स में, ठीक है, एज अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर। कितने ईयर ओल्ड है भाई? 14 इयर्स ओल्ड। आपसे कोई देखिए ईयर नहीं पूछेगा, लेकिन एज अ इंफॉर्मेशन पता होना चाहिए। Kara Kazi appointed SpaceX software engineer as a software engineer, ठीक है डियर। टेक्निकल चैलेंजिंग फन है ना, टेक्निकल इनका जो इंटरव्यू हुआ फाइनली देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, youngest person to be hired by the spacecraft company Kara Kazi, a 14 year old software engineer who, uh, cleared SpaceX interview, उन्होंने क्लियर किया। Technically challenging, technically challenging fun interview process, technically challenging fun interview process यहाँ पर, uh, स्पेसएक्स रखता है अपने सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स को क्या करने के लिए, अपॉइंट करने के लिए। चलिए देखते हैं कुछ और पॉइंट्स, कुछ और पॉइंट्स में सेम एज वेल एज वही स्लाइड आपकी हिंदी में आ गई है। नेक्स्ट हम देखें, based in San Francisco, San Francisco के काजी जो है सेंटा क्लेरा यूनिवर्सिटी में स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग एल्यूमिनाई में फाइनली ये आपके क्या रहे हैं, इसके पूर्व छात्र रहे हैं सैन फ्रांसिस्को में जो कि स्थित है। एज अ इंफॉर्मेशन है ये पॉइंट। चलिए चलते हैं नेक्स्ट न्यूज की तरफ। नेक्स्ट न्यूज आ रही है बिल्कुल <coughs> एडीबी की बात हो रही है, एशियन डेवलपमेंट बैंक की। एडीबी ने 400 मिलियन डॉलर का, 400 मिलियन डॉलर का डियर एक लोन है, है ना, एक लोन है एडीबी ने अप्रूव किया है 400 मिलियन डॉलर का, 400 मिलियन डॉलर का, किसके लिए? बांग्लादेश के लिए। किसके लिए डियर? बांग्लादेश के लिए, under the sustainable economic recovery programme. Sustainable economic recovery programme के लिए 400 मिलियन डॉलर अप्रूव किए हैं एशियन डेवलपमेंट बैंक ने। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं कैसे कनेक्ट करेंगे। तो ADB Asian development bank, headquarter Manila Philippines, आप सभी जानते हैं, बहुत ही सिंपल है ना। तो एडीबी एशियन डेवलपमेंट बैंक ने किस कंट्री के लिए? बांग्लादेश के लिए। बांग्लादेश कितना अमाउंट है डियर? तो 400 मिलियन डॉलर, 400 मिलियन डॉलर, ठीक है, 400 million dollar sustainable economic recovery programme के लिए, sustainable economic, sustainable economic recovery programme, sustainable economic recovery programme किसके लिए डियर है? बांग्लादेश के लिए। कितना? 400 मिलियन डॉलर है, एडीबी है, ठीक है। इस तरह से आप इस न्यूज को कनेक्ट कर पाएँगे, ठीक है। अगर डियर बात करें इसकी तो देखिए यहाँ क्या बात हो रही है, this loan in ADB second super, uh, sub programme, ये सेकंड सब प्रोग्राम है of sustainable economic recovery programme का, विच वाज लॉन्च्ड, इसे लॉन्च किया गया था अक्टूबर 2021 में। कब लॉन्च किया गया था? अक्टूबर 2021 में, जब कोविड चल रहा था, टू सपोर्ट इकोनॉमिक रिकवरी के लिए आफ्टर द कोविड पैंडेमिक, यानी पैंडेमिक महामारी के टाइम, कोविड नाइनटीन पैंडेमिक के टाइम फाइनली इसको क्या किया गया था, शुरू किया गया था। अब इसका ये सेकंड फेज आया है, सेकंड सब प्रोग्राम है इसका। और यहाँ पर डायरेक्टली क्वेश्चन इस तरह से बनेगा कि बताइए अभी हाल ही में एशियन डेवलपमेंट बैंक ने बांग्लादेश को कितने अमाउंट का, अ, जो हमारा सस्टेनेबल इकोनॉमिक रिकवरी प्रोग्राम है उसके लिए कितना अमाउंट रिलीज किया है? 400 मिलियन डॉलर। किस कंट्री के लिए किया है? बांग्लादेश के लिए किया है, है ना। आई होप इतना पॉइंट आपको क्लियर हुआ होगा, इतना क्लियर है सभी को, है ना। चलिए इसी के साथ ही चलते हैं नेक्स्ट इज, क्या पॉइंट बन रहे हैं भाई। यहाँ पे भी देखिए एज अ इंफॉर्मेशन ही है, क्या बोल रहे हैं, the Asian Development Bank approved a US 400 million loan to Bangladesh to advance reforms in domestic resource mobilisation. भाई किसके लिए किया गया? डोमेस्टिक, डोमेस्टिक रिसोर्सेस को इंक्रीज किया जा सके, मोबिलाइज किया जा सके, डोमेस्टिक रिसोर्सेज मोबिलाइजेशन। फिर एंड अदर क्या है, improve efficiency and productivity, improve efficiency and productivity of public spending. In help small businesses की हेल्प की जाए, स्पेशली वुमेन लीड दिया जाए बिजनेस को, assess low cost innovative banking financial services लेकर आई जाए। ठीक है, ठीक है डियर, तो ये सारे पॉइंट्स यहाँ पर निकल कर आएँगे। लास्ट is वो क्या बोल रहे हैं भाई, दक्षिण एशिया के लिए एडीबी के प्रधान लोक प्रबंधन अर्थशास्त्री अमीनुर रहमान ने कहा कि वित्त पोषण बांग्लादेश का राजस्व बढ़ाने और सार्वजनिक व्यय और सार्वजनिक खरीद की दक्षता के लिए पारदर्शिता को और बढ़ावा देने में सक्षम करेगा, जिससे ट्रांसपेरेंसी कंट्री क्या कर सके, इंक्रीज कर सके। और डियर ये बात यहाँ पर किसने बोली है, ये ADB principal public management economist हैं साउथ एशिया अमीनुर रहमान। ठीक है डियर, इनके द्वारा ये बात बोली गई है। एज इन्फॉर्मेशन है, इतना हमें ध्यान नहीं रखना है, है ना। I hope सारे पॉइंट और सारे फैक्ट्स को आप कनेक्ट कर पा रहे होंगे। इतना क्लियर है आप सभी को, है ना। I hope इतना आपको क्लियर होगा। ठीक है, चलिए इसी के साथ हम लोग चलते हैं नेक्स्ट न्यूज की तरफ। नेक्स्ट न्यूज आ रही है बिल्कुल आईसीएआर की बात हो रही है डियर, आईसीएआर की बात हो रही है। आईसीएआर ने क्या किया है, Indian Council of Agriculture Research की बात हो रही है। यहाँ पर एक um, इन्होंने एमओयू साइन किया है। क्या साइन किया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है, एक समझौता ज्ञापन साइन किया है। किसके साथ, अमेज़न किसान के साथ। अमेज़न किसान के साथ इन्होंने एक एग्रीमेंट साइन अप किया है, एक एमओयू साइन किया है। क्या करने के लिए, एम्पावर करने के लिए, फार्मर्स को क्या करने के लिए, एम्पावर करने के लिए आईसीएआर ने एक एमओयू साइन अप किया है। किसके साथ, अमेज़न किसान के साथ। ठीक है ना डियर, किसके साथ, अमेज़न किसान के साथ। कैसे कनेक्ट करेंगे, तो चलिए फटाफट चलते हैं। Indian Council of Agriculture Research, Indian Council of Agriculture Research, Agriculture Research क्या साइन अप हुआ, एक एमओयू साइन हुआ है। किसके साथ, अमेज़न, किसके साथ, है ना, अमेज़न किसान। किस पर्पज के लिए हुआ है डियर, फार्मर्स को क्या करने के लिए, स्ट्रेंथ करने के लिए, फार्मर्स को क्या करने के लिए, स्ट्रेंथ करने के लिए। और डियर ये एमओयू जो साइन हुआ है कहाँ हुआ है, न्यू दिल्ली में हुआ। ठीक है, न्यू दिल्ली। इस तरह से आप पॉइंट्स को कनेक्ट कर सकते हैं। देखिए क्या लिखा हुआ है, Indian Council of Agriculture Research New Delhi and signed MOU Amazon Kisan combined to strength and create synergy between the two organization for guiding the farmers scientific cultivation and different crops of optimum yield and income, जिससे इनकी इनकम को बढ़ाया जा सके, है ना। वैज्ञानिक खेती, विभिन्न फसलों पर वैज्ञानिक खेती और किसानों के मार्गदर्शन करने के लिए बीज ताकत का संयोजन किया जाए और इनकम को, इनकम को क्या किया जाए, इंक्रीज किया जाए। तो आपको Indian Council of Agriculture Research ध्यान रखना है, एमओयू ध्यान रखना है, फार्मर्स को स्ट्रेंथ करने के लिए अमेज़न किसान ने साइन अप किया है। कहां पर ये एग्रीमेंट साइन अप हुआ है, न्यू दिल्ली में हुआ। ठीक है, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लेंगे, नोट कर लेंगे।
चलिए चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट क्या आ रहे हैं भाई। आईसीएआर अमेजॉन के नेटवर्क के माध्यम से किसानों को तकनीकी सहायता प्रदान करेगा। किसानों को क्या करेगा, प्रोवाइड करेगा टेक्नोलॉजिकल बैक स्टॉपिंग, यानी टेक्नोलॉजिकल का सपोर्ट प्रदान करेगा। यह किसानों की आजीविका में सुधार करेगा और फसल की उपज को बढ़ावा देगा। बूस्ट क्रॉप यील्ड, है ना, boost crop yield, boost crop yield. चलिए चलते हैं डियर नेक्स्ट is, next बात करें तो पुणे में आईसीएआर केवीके, केवीके अगर हम बात करें तो किसान कृषि विज्ञान केंद्र, कृषि विज्ञान केंद्र जो कि कहां पर है, पुणे में है, कृषि विज्ञान केंद्र in Pune. And Amazon has decided to expand the collaboration, है ना। ये एक डियर पायलट प्रोजेक्ट है जो कि रन कर रहा है, पायलट प्रोजेक्ट है, ठीक है। पुणे में आईसीएआर केवी की, केवीके और अमेजॉन के बीच एक सफल पायलट परियोजना के सहयोग का विस्तार करने का फैसला किया गया है। इस पायलट प्रोजेक्ट के क्या कोलैबोरेट करने का, expand the collaboration, expand the collaboration, expand the collaboration, कृषि विज्ञान केंद्र, ठीक है डियर। I hope ये भी पॉइंट आपने कनेक्ट कर पाए होंगे फाइनली। तो फर्स्ट फिगर जो एक बना था फाइनली वहीं पर ये सारे पॉइंट आपको क्या करते हैं, कनेक्ट करते हुए चलने हैं। I hope इतना आपको क्लियर होगा। चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट अगर बात करें तो ICC men's player of the month की बात हो रही है। हर मंथ आपके ये आपका अनाउंस होता है। तो यहाँ पर हम बात करें men's player of the month for May month complete हो चुका है, तो मई मंथ के यहाँ पे अनाउंसमेंट हो गए हैं बिल्कुल। तो देखते हैं men's ICC men's player of the month May month कौन है और ICC women's player of the May month कौन है, ठीक है डियर। चलिए फर्स्ट is अगर हम बात करें हैरी टेक्टर, ठीक है डियर, हैरी टेक्टर, तो इनका नाम निकल कर आ रहा है हैरी टेक्टर। ये आपके बने हैं ICC men's player of the May month, of the May month, ठीक है। आयरलैंड से बिलोंग करते हैं डियर, ये आयरलैंड से बिलोंग करते हैं, आयरलैंड से बिलोंग करते हैं। और ये आयरलैंड के पहले, आयरलैंड के first men's player of the month बनने वाले हैं, first player of the मंथ अवार्ड मिलने वाले पहले हैं, आयरलैंड के पहले खिलाड़ी हैं, ठीक है। हैरी टेक्टर, आपको नाम ध्यान रखना है, ICC men's player of the May month, ठीक है, तो हैरी टेक्टर, बस इतना ही ध्यान रखना है, बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाना, ठीक है डियर। चलिए नेक्स्ट चलें, नेक्स्ट बात करें तो ये इन्होंने पाकिस्तान के सुपरस्टार बाबर आजम और बांग्लादेश के युवा उभरते बल्लेबाज नजमुल हुसैन संटो को कड़ी प्रतिस्पर्धा में हराया है। यानी बाबर आजम और बांग्लादेश के युवा बल्लेबाज हैं जो नजमुल हुसैन संटो, इनको कड़ी स्पर्धा में हराया और फाइनली हैरी टेक्टर आपके ये मई मंथ का men's player of the month का अवार्ड ले गए हैं, ठीक है डियर। चलिए नेक्स्ट is हम चलें तो मेंस की बात करेंगे, बिल्कुल डियर। अगर हम मेन वुमेन्स की बात करें, सॉरी वुमेन्स की बात करें तो थाईलैंड की राष्ट्रीय महिला क्रिकेट टीम जो है, राष्ट्रीय महिला क्रिकेट टीम ने लगातार दस दूसरी बार प्रतिष्ठित आईसीसी महिला प्लेयर ऑफ द मंथ का अवार्ड जीता है। तो dear women's player of the month कौन है? Women's player of the May month, of the May month, ठीक है। तो ये दूसरी बार है dears, it is the second time. और फाइनल यहाँ पर डियर अगर हम बात करें, यहाँ पर यह बेहद प्रतिभाशाली 19 इयर्स ओल्ड हैं। इनका नाम क्या है? इनका नाम है थिपाचा पुथावोंग, थिपाचा पुथावोंग, थिपाचा पुथावोंग, Thipatcha Putthawong women's player of the month May month बनी है ये। थिपाचा पुथावोंग को जाता है, जो पिछले महीने के पुरस्कार के विजेता अपने हमवतन यानी इन्हीं की कंट्री के एक दूसरे हमवतन खिलाड़ी थे, खिलाड़ी हैं नोरमोल चाईवाई, इनके नक्शे कदम पर चलते हुए फाइनली ये अवार्ड इन्होंने क्या किया है, विन किया <coughs> है, ठीक है। थाईलैंड से बिलोंग करते हैं, थाईलैंड, थाईलैंड की राष्ट्रीय महिला क्रिकेट टीम ने लगातार दूसरी बार प्रतिष्ठित ICC player of the month का अवार्ड जीता है, मई मंथ का अवार्ड जीता है। थिया यहाँ पर नाम आ जाएगा थिपाचा पुथावोंग, थिपाचा पुथावोंग, ठीक है डियर, थोड़ा सा नाम आपको ध्यान रखना है, थिपाचा पुथावोंग। तो ये कंटिन्यू सेकंड टाइम ये मिला है, फर्स्ट, अब इससे पहले अगर अप्रैल मंथ की बात करें तो यहाँ पर नॉर्मोल चाई वाई को मिला था। किसको मिला था भाई? नॉर्मोल चाई वाई, इन्हीं की हमवतन खिलाड़ी हैं नॉर्मोल चाय वाई, ठीक है डियर। और इस बार थिपाचा पुथावोंग, थिपाचा पुथावोंग, ठीक है। I hope इतना आपको क्लियर हो रहा होगा, ठीक है डियर।
तो ये था डियर आज के लिए हमारी न्यूज का सिलसिला। आज की न्यूज यहीं तक। I hope आपने न्यूज को एंजॉय किया होगा, समझे होंगे सारे पॉइंट्स और सारे फैक्ट्स को, है ना। चलिए इसी के साथ हम लोग शुरू करते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है क्वेश्चन आंसर्स का सिलसिला। तो लास्ट टू से थ्री डेज यानी फोर डेज तक जो भी हम न्यूज डिस्कस करते हैं फिर उसी के क्वेश्चन आंसर्स लेकर आते हैं और उनको हम डिस्कस करते हैं। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं अपने क्वेश्चन आंसर्स का सिलसिला। देखते हैं क्या क्वेश्चंस होने वाले हैं। डियर जैसा आप सभी को पता है क्वेश्चन को आप सॉल्व करेंगे, फाइनली कितने क्वेश्चंस आपके सही हुए ये कमेंट बॉक्स में सेशन एंड अप होने पर आप लिखेंगे। क्विज का क्वेश्चन का आंसर और फाइनल कितने क्वेश्चंस आपको आपने यहाँ पर कितने मार्क्स गेन किए फाइनल वो भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ठीक है डियर, तो क्विज का आंसर करना है तो पहले क्विज का आंसर कर दीजिए, then फिर बाद में अपने मार्क्स भी बता दीजिए कि भाई सर सिक्स अपॉन टेन है, सेवन अपॉन टेन है, फाइव अपॉन टेन है, जो भी आपका है अमाउंट फाइनली वो आप बता सकते हैं। ठीक है डियर, जब भी आप, अब देखिए अगर आप मॉर्निंग सेशन को देख रहे हैं बिल्कुल टाइम से आकर देख रहे हैं तो कोई बात ही नहीं है। अगर आप दिन में कभी भी देख रहे हैं तो फिर आप कभी भी उसको आ, करें, पहले से चीटिंग ना करें, है ना, ईमानदारी के साथ, अपने साथ तो ईमानदार रहिए, है ना, बिल्कुल। तो चलिए शुरू करते हैं अपने क्वेश्चन का सिलसिला। तो डियर अगर हम बात करें क्विज की बात करें यानी क्वेश्चंस की बात करें तो समटाइम्स you इसको हम कुछ स्कोर करते हैं and something you learning, learning important है, स्कोर इंपॉर्टेंट नहीं है। क्या हमने सीखा ये इंपॉर्टेंट है, स्कोर भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, लर्निंग। अगर सोचो स्कोर आ जाए और हमें कुछ सीखा ही ना हो, कुछ लर्न ही ना किया हो, लर्निंग से ही लाइफ में हम आगे इंप्रूव होते हैं, आगे बढ़ते हैं। ठीक है डियर, I hope. जब हम शॉर्ट वे में सोचते हैं तो हम सोचते हैं स्कोर ही इंपॉर्टेंट है, मार्क्स इंपॉर्टेंट है, मार्क्स अच्छे आने चाहिए, है ना। चलिए चलिए चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो बिल्कुल फर्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल आ चुका है आपकी स्क्रीन पर। तो फटाफट से बताएंगे which profession did Gitanjali Iyer who recently passed away belong to. Gitanjali Iyer जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस पेशे से संबंधित थी? अभी हाल ही में यह ऑबिचुरी हम लोगों ने डिस्कस की थी। तो यहां पर ऑप्शंस दिए गए, India's first female professor, India's first female politician, India's first female doctor, India's first female news represent, news presenter. तो फटाफट से आप लोग आंसर करेंगे। चलें डियर आंसर की तरफ। तो राइट आंसर यहां पर हो जाएगा India's first female news presenter. ठीक है डियर, इंडिया की फर्स्ट फीमेल न्यूज प्रेजेंटर थी, वो भी इंग्लिश न्यूज प्रेजेंटर थी। ठीक है डियर, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये एक्सप्लेनेशन आ जाएगा फाइनली, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है आपका, which country is hosting the global event of World Blood Donor Day in 2023? बिल्कुल अभी हाल ही में हम लोगों ने डिस्कस किया था कौन सा देश 2023 में विश्व रक्तदाता दिवस के वैश्विक आयोजन की मेजबानी कर रहा है। ऑप्शन है इंडिया, ब्राजील, अल्जीरिया या फिर ऑस्ट्रेलिया। तो राइट आंसर यहां पर निकल कर आएगा आपका अल्जीरिया। तो बिल्कुल डियर यहां पर अगर हम बात करें वर्ल्ड ब्लड डोनर डे की जो होस्टिंग कंट्री है वो कौन है, अल्जीरिया।
Next is which stock exchange in Israel is involved in the development of the digital government bond? Israel में कौन सा स्टॉक एक्सचेंज डिजिटल सरकारी डिजिटल सरकारी बॉन्ड के विकास में शामिल है? Jerusalem stock exchange, Tel Aviv stock exchange, Haifa stock exchange या फिर बीर शेहबा स्टॉक एक्सचेंज। अगर आप सेशन में जुड़ते हैं, न्यूज को कनेक्ट करते हैं, न्यूज को ध्यान से सुनते हैं, अटेंटिवली फाइनली रहते हैं सेशन में, तो आंसर जरूर कर पाएंगे, क्योंकि हम लोग न्यूज डिस्कस करते हैं डिटेल में पॉइंट्स के साथ, तो फटाफट से आंसर करेंगे। तो ये राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे Tel Aviv stock exchange. Right answer क्या हो जाएगा आपका? Tel Aviv stock exchange. Next is which of the following figures accurately represent the current repo rate? बहुत ही सिंपल, अभी बाय मंथली पॉलिसी की रिपोर्ट्स आई थी, कुछ भी चेंज नहीं हुआ था, लेकिन फिर भी हमें परसेंटेज यहां पर रेपो रेट पूछ दिया गया है फटाफट से, तो बिल्कुल फटाफट से बताएंगे, बिल्कुल बहुत ही सिंपल। तो डियर राइट आंसर क्या हो जाएगा? 6.50%। यहां पर एक बार छोटा सा रिवीजन भी कर लेते हैं, क्विक रिवीजन। जैसा आप सभी को पता है डियर, मैंने आप सभी को बताया था रिजर्व रेशियो, रिजर्व रेशियो भैया अपना नाम भूल जाना, लेकिन रिजर्व रेशियो के परसेंटेज कभी मत भूलना। रिजर्व रेशियो कितने आपके? दो, that is first is CRR cash reserve ratio कितने परसेंट है? 4.50% एंड फिर एसएलआर परसेंट कितने परसेंट है? 18%। ठीक है डियर, ये दो आपके रिजर्व रेशियो होते हैं, रिजर्व रेशियो हो गए। एंड इसके बाद हम बात करें पॉलिसी रेट्स बोल दें हम, पॉलिसी रेट्स या फिर इंटरेस्ट रेट्स भी बोल देते हैं, इंटरेस्ट रेट्स। तो अगर हम पॉलिसी रेट्स और इंटरेस्ट रेट्स की बात करें तो that is repo rate, reverse repo rate, SDF, bank rate, MSF. MSF dear bank rate पर ही कैलकुलेट होता है। रेपो रेट की बात करें तो कितना परसेंट है? 6.50%। रिवर्स रेपो रेट की बात करें तो ये फिक्स कर दिया गया है कितने पर? 3.35% पे। एसडीएफ की बात करें तो ये कितना है? 6.25%। बैंक रेट की बात करें तो ये कितना है? 6.75%। एमएसएफ की बात करें तो बैंक रेट पर ही कैलकुलेट होता है, तो that is 6.75%। तो ये सारे इंटरेस्ट रेट्स हैं डियर, और ये सारे पॉलिसी रेट्स या इंटरेस्ट रेट के रूप में हम इनको जानते हैं। ठीक है डियर, चलिए इसी के साथ हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पर बिल्कुल एक्सप्लेनेशन आ जाएगा, फाइनली आप उसे भी देख सकते हैं। आ, बिल्कुल, who won the Femina Miss India 2022 contest. बिल्कुल डियर, मिस वर्ल्ड की बात करें, मिस वर्ल्ड की होस्टिंग की बात करें तो बिल्कुल बहुत सारी न्यूज़ इस तरह से निकल कर आ रही हैं, लेकिन यहां पर पूछा गया फेमिना मिस इंडिया 2022 प्रतियोगिता किसने जीती है? क्या हमने इससे रिलेटेड कुछ डिस्कस किया था? ध्यान करिए, जी हाँ बिल्कुल किया था। तो चलिए बताइए, ऑप्शन है आपके सिनी सेट्टी, कैरोलिना बेलवस्का या फिर एरेना स्क्लीवा या फिर मानुषी सिल्लर।
तो ये राइट आंसर यहाँ पर जाएगा सिनी सेट्टी। सिनी सेट्टी आपका क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो who was Havildar Albi D'Cruz कौन थे? हवलदार एलबी डिक्रूज कौन थे? ऑप्शंस दिए हुए हैं, the first Kerali to receive the Ashoka Chakra award, option B है the first recipients of the Shaurya Chakra, option C है lance Naik with 14 Assam rifles, option D है the first Indian to receive the Vir Chakra. ठीक है डियर, तो फटाफट से आप लोग आंसर करेंगे। बिल्कुल बिल्कुल आपको टाइम दिया जाएगा, मौका दिया जाएगा, आंसर करें। तो राइट आंसर क्या जाएगा भाई? बिल्कुल डिस्कस किया था हमने, अभी हाल ही में इनका निधन हुआ है और डियर केरला के पहले अशोक चक्र प्राप्त करता हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option A is the right now, option A is the right now. Next is, बिल्कुल विपरजॉय की बात करें तो यार बिल्कुल ये साइक्लोन चर्चा में है। Which part of India is expected to be hit by cyclone? तो चक्रवात विपरजॉय भारत के किस हिस्से से टकराने की आशंका है? Eastern coast, western coast, West Bengal and Odisha या फिर साउथर्न कोस्ट। अगर स्टेट की बात करें तो इफेक्टेड स्टेट्स किनको किनको बोला गया है? कर्नाटका, गोवा, महाराष्ट्र। नाम किसने रखा था? रखा है बांग्लादेश ने नाम रखा है। अरेबियन सी से उठ रहा है फाइनली रियर बिल्कुल किसको टकराने की आशंका है? तो बताइए फटाफट से, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा वेस्टर्न कोस्ट। ठीक है, right answer is western coast. Next is explanation भी दिया हुआ है, फाइनली आप एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं। नेक्स्ट is question आ रहा है, what is the main objective of the Shakti scheme launched by the Karnataka government? Karnataka सरकार द्वारा शुरू की गई शक्ति योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? ऑप्शंस हैं providing free education to women, offering free health care service to women, ensuring women safety and security, providing free travel to women in government buses. तो डियर फटाफट से आंसर करेंगे, बिल्कुल हम लोगों ने डिस्कस किया था। तो क्या आ जाएगा? Providing free travel to womens in government buses. तो डियर बिल्कुल राइट is. Next is चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। What is India's rank as a producer of crude steel in the year 2022 and 23? वर्ष 2022-23 में कच्चे इस्पात के उत्पादन के क्षेत्र में रूप में भारत का रैंक क्या है? फोर्थ, फिफ्थ, सेकंड या फिर third? It's a very important, हम लोगों ने डिस्कस किया था डियर। तो राइट आंसर क्या जाएगा यहाँ पर? सेकंड, है ना। सेकंड प्लेस पर हम आ गए हैं। फर्स्ट प्लेस पर कौन है? फटाफट से कमेंट बॉक्स में बताएंगे फर्स्ट प्लेस पर कौन है। जापान को पीछे छोड़ते हुए हम सेकंड प्लेस पर आए हैं, यानी जापान थर्ड प्लेस पर है, India first, India second place पर है, तो फर्स्ट प्लेस पर कौन है? चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये आपका एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, फाइनली आप देख सकते हैं। Next is which state has been announced as the top performing state in the fifth state food safety index by the Ministry of Health Care, Health and Family Welfare? स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा पांचवें राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक में किस राज्य को शीर्ष प्रदर्शन करने वाले राज्य के रूप में घोषित किया गया है? केरला, बिहार, महाराष्ट्र या फिर कर्नाटका? तो डियर बिल्कुल आपको ध्यान होगा स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स की बात हो रही है। State food safety index detail में हम लोगों ने बात की थी और ये इंडेक्स डियर 2019 और 20 से शुरू किया गया था।
ठीक है डियर, चलिए तो फटाफट चलते हैं आंसर की तरफ। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर केरला। बिल्कुल केरला आपका फर्स्ट प्लेस पर है। सेकंड प्लेस पर कौन है, थर्ड प्लेस पर कौन है, स्मॉल स्टेट्स में कौन है और यूटी स्टेट्स में कौन है। तो सारे सारे फैक्ट आपको ध्यान करने हैं और फाइनली कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। ठीक है, चलिए हम लोग सेशन में आगे चलते हैं। अगर हम आगे चलें डियर तो बिल्कुल ये एक्सप्लेनेशन आ जाएगा, आप एक्सप्लेनेशन को देख लेंगे। और इसके साथ ही हम चलते हैं बिल्कुल कल के क्विज के आंसर की तरफ। कल के क्विज के क्वेश्चन का आंसर क्या है, तो चलिए आपके दिल की धड़कनें तेज हो रही होंगी, है ना, कि आंसर क्या है, है ना। तो चलिए डियर, राइट आंसर है बिल्कुल ऑप्शन सी अरुणाचल प्रदेश, जो कि हम लोगों ने कल क्विज का क्वेश्चन दिया था। राइट आंसर आपका जाएगा अरुणाचल प्रदेश। ठीक है डियर, तो चलिए हम लोग देखते हैं फटाफट से। तो in which state was a new species of green tree frog discovered in the Namdapha tiger reserve. तो राइट आंसर यहां पर गया option C Arunachal Pradesh is the right now, option C is the right now. तो चलिए इसी के साथ हम लोग देखते हैं इसके एक्सप्लेनेशन की तरफ अगर हम चलें तो ये आपका एक्सप्लेनेशन आ जाएगा। Researchers from the wild life institute of India in Dehradun, है ना, नेचुरल हिस्ट्री कलेक्शंस, फाइनली इसको आप आसानी से देख लेंगे। नमदाफा टाइगर रिजर्व की बात हो रही है, है ना, तो आप बिल्कुल कनेक्ट कर पाएंगे। तो चलिए डियर, ये हमारे क्विज का आंसर था। अब हम चलते हैं अपने विनर की तरफ, देखेंगे इस क्विज में हमारे फर्स्ट विनर कौन है, सेकंड कौन है, थर्ड कौन है और वॉलंटियर कौन है। तो चलिए बिल्कुल तैयार हो जाइए, रेडी हो जाइए, रेडी हो जाइए और फाइनली हम लोग देखेंगे हमारे फर्स्ट विनर कौन है। तो चलिए फटाफट से चलते हैं हम लोग फर्स्ट विनर की तरफ और फर्स्ट विनर है हमारी मुस्कान कुमारी। बिल्कुल ये कंटिन्यू कनेक्ट रहती हैं डियर और हमेशा आंसर करती रहती हैं। आज फिर से एक बार ये आपकी फर्स्ट विनर हो गई हैं। तो फर्स्ट विनर है हमारी मुस्कान कुमारी, बिल्कुल राइट आंसर किया है, अरुणाचल प्रदेश किया है और टाइम के साथ किया है। सबसे पहले इनका कमेंट बॉक्स में सेशन एंड अप होते ही कमेंट आया था। ठीक है डियर, तो right is Muskan Kumari, Arunachal Pradesh, right answer है। तो मुस्कान कुमारी हमारी फर्स्ट विनर है आज की, आज के सेशन की। चलिए चलते हैं सेकंड विनर की तरफ। तो सेकंड is बिल्कुल राहुल कुमार। बिल्कुल आप परिचित होंगे राहुल कुमार जी से, अरुणाचल प्रदेश किया, बिल्कुल राइट आंसर किया है और इन्होंने बिल्कुल टाइम के साथ ही कुछ सेकंड्स का डिफरेंस रहा केवल, और ये सेकंड विनर है हमारे। तो बिल्कुल congrats Rahul Kumar ji, congrats Muskan Kumari first place पर जो रही हैं, सेकंड प्लेस पर। थर्ड प्लेस की तरफ चलते हैं तो थर्ड प्लेस है पुष्प रंजन सिंह जी के पास। पुष्प रंजन जी ने भी बिल्कुल राइट आंसर किया है, अरुणाचल प्रदेश किया है और बिल्कुल कुछ सेकंड का ही इजाफा रहा, कुछ सेकंड का ही डिफरेंस रहा, फाइनली इस वजह से ये थर्ड प्लेस पर रहे। ठीक है डियर, तो प्लेस मैटर नहीं करता, आपका रिकॉग्निशन मैटर करता है, है ना। बहुत अच्छे, वेरी गुड, कॉन्ग्रेट्स। इसी तरह से पार्टिसिपेट करते रहें और फाइनली आंसर्स करते रहें, पॉइंट्स को कनेक्ट करते रहें और अपने सेशन को एंजॉय करते रहें। ठीक है ना, बिल्कुल। चलिए इसी के साथ हम चलते हैं नेक्स्ट अपने वॉलंटियर की तरफ। तो वॉलंटियर है हमारे केशव मंडल। केशव मंडल यहाँ पर वॉलंटियर हैं, इन्होंने बिल्कुल राइट आंसर किया है, अरुणाचल प्रदेश किया है, कुछ ही सेकंड्स का इफेक्ट रहा, इस वजह से वॉलंटियर में कनेक्ट की गई हैं। तो बिल्कुल डियर कॉन्ग्रेट्स आपको भी, बहुत अच्छे, वेरी गुड। इसी तरह के प्रयास करते रहें, कंटिन्यू कनेक्ट रहें और फाइनली आगे बढ़ते रहें। ठीक है डियर, तो चलिए इसी के साथ ही हम लोग चलेंगे अब अपने आज के क्विज क्वेश्चन की तरफ। तो फटाफट से रेडी हो जाइए, तैयार हो जाइए आज के क्विज क्वेश्चन के लिए। हम लोग देखेंगे आज का क्विज क्वेश्चन क्या होने वाला है। तो डियर चलिए That is ready. तो ये रहा आज का quiz question. What is the objective of ISRO Gaganyaan project? What is the objective of ISRO Gaganyaan project? Option A, to launch a satellite into space. Option B, to demonstrate human space flight capability. Option C, to explore Mars for sign of life. Option D, to establish a space station on the moon. Dear, बिल्कुल जैसा कि आप सभी को पता है, पूरे ऑप्शन के साथ आपको टाइप करना होगा। जो कमेंट बॉक्स में पूरे, अ, पूरे के पूरे ऑप्शन के साथ पूरा का पूरा ऑप्शन आपका क्या करेगा, एज इट इज टाइप करेगा, उसी को विनर, उसी को सही राइट आंसर माना जाएगा। आप बी सी करके ऑप्शन नहीं देंगे। जो भी आपका ऑप्शन अगर ए राइट है तो आपको to launch a satellite into space लिखना होगा। जो इतना सबसे पहले लिखेगा वही हमारा फर्स्ट, सेकंड और थर्ड और वॉलंटियर की तरफ जाएंगे। तो उसी तरह से स्टार्ट होगा। तो डियर, आई होप ये आपका क्विज क्वेश्चन रहा आज का, और इसी के साथ हम लोग बिल्कुल आई होप आज के सेशन को आपने एंजॉय किया होगा। Current affairs की न्यूज को, Current Affairs के पॉइंट्स को, फैक्ट्स को बहुत ही अच्छे तरह से आप कनेक्ट कर पाए होंगे, है ना। एमसीक्यूज भी आपने एंजॉय किए होंगे, है ना, और क्विज क्वेश्चन तो आप बिल्कुल एंजॉय करते ही करते हैं, जैसा कि मुझे पता है, ठीक है ना डियर। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में। तो इसी तरह से कनेक्ट रहें Current Affairs की न्यूज के साथ, फैक्ट्स के साथ और पॉइंट्स के साथ। Thank you everyone, good bye and take care.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.